हेलो दोस्तों, मैं सुमन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। हम बात कर रहे थे जीएस बिहार के जीएस की, जिसमें आप टॉपिक देखेंगे तो यहाँ पे अगर बात करें तो सामान्य जागरूकता, सामान्य विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भूगोल और पर्यावरण, इन सभी से संबंधित प्रश्नों पर हम बात कर रहे हैं लगातार। 120 नंबर का जो जीएस है पीआरटी का, उनके लिए ये क्लास इम्पोर्टेंट रहने वाली है। और बात करें जो 40 नंबर का जीएस है सभी स्टूडेंट के लिए, सभी क्लासेस के लिए, जो सिक्स से लेके ट्वेल्थ तक के जो शिक्षक हैं उनके लिए, तो ये उनके लिए भी और पीआरटी के लिए, यानी 120 नंबर वाला जीएस और 40 नंबर वाला जीएस जिनके जिनके भी हैं उन सभी के लिए क्लास इम्पॉर्टेंट रहने वाली है। तो डेली आपकी आ, हिंदी और इस समय आपकी हिंदी और जीएस की प्रैक्टिस सेट लेकर मैं आ रही हूँ। और मैंने कहा है कि सात प्रैक्टिस सेट सभी के होंगे, हिंदी के साथ प्रैक्टिस सेट, जीएस के साथ प्रैक्टिस सेट और आपका हो जाएगा करंट अफेयर का साथ प्रैक्टिस सेट आपका लेकर आऊँगी, ठीक है ना। तो मैंने बताया था कि 10 तारीख तक आपका सारा कंप्लीट करवा दूँगी, लेकिन अब मैं इसमें करेक्शन करती हूँ। ये आपका करवाना है मुझे परसों तक, यानी 6 तारीख तक करवा देना है, क्योंकि 7 तारीख को आपका जो है एग्ज़ाम शुरू है। तो 7 तारीख को एग्ज़ाम शुरू है तो 7 तारीख से पहले यानी 6 तारीख तक ये सारे के सारे सात प्रैक्टिस सेट हिंदी के, जीएस के और करंट अफेयर के मैं करवा दूंगी। मैराथन के जो है मैराथन लेकर या फिर 30-30 मिनट के वीडियो में अलग अलग करके मैं एक ही दिन में दो दो क्लासेस अपलोड कर दूंगी, ठीक है ना। तो आप देख लीजिएगा। बात करें करंट अफेयर की, तो करंट अफेयर भी आ, मैं जो है दो दो क्लास करके अपलोड कर दूंगी। तो छः तारीख तक सातों के सातों जो है सेट आपको मिल जाएंगे। तो क्लास शुरुआत करने से पहले सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप नए स्टूडेंट इस चैनल पर, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, लास्ट तक क्लास देखिएगा और अपने दोस्तों को शेयर करके उन्हें भी इस चैनल से जोड़ेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से, और पहला क्वेश्चन हमारा है स्क्रीन पर, डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक लिखी गई है जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? ये 10 दिसंबर को मनाया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो ये 1969 में हुई थी। देखिए हम फास्ट चलेंगे, क्यों? क्योंकि टाइम नहीं है और ये रिवीजन है आपका, तो मैं रिवीजन करवा रही हूँ और फास्ट जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी कवर करना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है बताया है। पेट्रोलियम के संगठक उपयोग बताने हैं। तो पेट्रोलियम आपका जो है संगठक उपयोग क्या है? बिटुमेन पेंट एवं सड़क निर्माण के लिए, मिट्टी का तेल जेट वायुयान के लिए ईंधन में, या फिर पैराफिन मोम खाद्य पदार्थ के लिए, या फिर पेट्रोल शुष्क धुलाई के लिए विलायक। इनमें से कौन सही नहीं है? तो 44 का हो जाएगा तीसरा, पैराफिन मोम खाद्य पदार्थ होता है, ऐसा नहीं है, बल्कि आपका सही है बिटुमेन पेंट और सड़क निर्माण में कार्य में लाया जाता है। मिट्टी का तेल जेट वायुयान के लिए ईंधन के लिए हिसाब से यूज किया जाता है। पेट्रोल शुष्क धुलाई के लिए विलायक के रूप में प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? तो ये होता है सैंतीस डिग्री, सॉरी फ़ारेनहाइट नहीं होगा, सेल्सियस में होगा, तो सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, करो या मरो का नारा किसके द्वारा आ, किसके साथ जुड़ा हुआ है? तो करो या मरो का नारा भारत छोड़ो आंदोलन उन्नीस सौ बयासी बयालीस से जुड़ा हुआ है। और करो और मरो का नारा दिया किसने था? तो ये दिया था गांधी जी ने, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सही कथनों का चयन करें। आ, आपका आ, जो है पेट पॉलीएथिलीन, पेट इसका फुल फॉर्म है पॉलीएथिलीन टरथेलेट, एक बहुत सुपरिचित प्रकार का नायलॉन है, ऐसा कहना है। एस्टर वे रसायन है जो फलों को उनकी गंध प्रदान करते हैं, या फिर आपको क्या बोलना है इसमें कथन को देखना था ना, या फिर इसमें संश्लेषित संश्लेषित रेशे गर्म करने पर भी नहीं पिघलते। नेक्स्ट है आपका, सभी संश्लेषित रेशे पेट्रोलियम मूल के कच्चे माल जो पेट्रो रसायन कहलाते हैं से विभिन्न प्रक्रमों द्वारा तैयार किए जाते हैं। तो ये हो जाएगा आपका फोर्टी सेवन का हो जाएगा फोर, तो यहाँ पे फोर सही हो जाएगा कथन आपका कि सभी संश्लेषित रेशे पेट्रोलियम मूल के कच्चे माल जो पेट्रो रसायन कहलाते हैं विविध प्रक्रमों द्वारा तैयार किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, अच्छा, यहाँ पे एक मिनट ऑप्शन दे रखा है तो ये आपका हो जाएगा, दिया है ऑप्शन क्या, बी और डी, तो इसमें बी और डी सही होगा। यहाँ पे संश्लेषित रेशे गर्म करने पर नहीं पिघलते हैं और सब सभी संश्लेषित रेशे पेट्रोलियम मूल के कच्चे माल जो पेट्रो रसायन कहलाते हैं, तो इसमें बी और डी सही होगा, बाकी सब गलत हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन कब होता है? तो उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन बाईस जो है सॉरी यहाँ पर बात किया गया है उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन कब होता है, तो इस समय आप देखेंगे ठंडी के समय सबसे छोटा दिन होता है। तो ये होता है आपका आ, मेरे आ, मैंने जहाँ तक पढ़ा है 22 दिसंबर होता है, और इसमें ऑप्शन में अगर देखा जाए तो 21 दिसंबर दे रखा है, 22 सितंबर। जून आपका बड़ा होता है, ठीक है ना। तो उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन कब होता है, 48 का हो जाएगा तीसरा 21 दिसंबर। अब यहाँ पे 22 दिसंबर नहीं है तो आप 21 दिसंबर लगाएंगे, लेकिन इसका सही आंसर हो जाएगा 22 दिसंबर, ठीक है ना, 22 दिसंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? तो ये फीमर होती है जिसे जांघ कहते हैं। अगला है, किस नदी को दक्षिण गंगा कहते हैं? तो दक्षिण की गंगा गोदावरी नदी को कहते हैं। इसी को क्या कहते हैं, बूढ़ी गंगा के नाम से भी जाना जाता है। अगला है, एपिसेंटर किससे संबंधित है? तो एपिसेंटर भूकंप से संबंधित होता है, एपिसेंटर भूकंप से संबंधित होता है। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? तो ये दिया था सुभाष चंद्र बोस ने। I hope आपको ये बातें समझ में आ रही होगी और जितना फास्ट है उतने पे ही आपको रिवीजन करना है, क्योंकि मैं चाहती हूँ जितना जल्दी आपका रिवीजन हो जाए उतना अच्छा होगा, क्योंकि आपके पास सिर्फ और सिर्फ दो दिन बचे हैं। और दो दिन ही नहीं, आप मान के चलिए सिर्फ पाँच तारीख, क्योंकि छः तारीख को तो आप जो है बिहार में ही होंगे, फिर भी आप ऑनलाइन अगर देखेंगे तो हो जाएगा आपका रिवीजन, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है, दक्षिण भारत के प्रायद्वीप का अंतिम छोर कन्याकुमारी की स्थिति जो है ये भूमध्य रेखा के उत्तर में है, ठीक है ना। यहाँ पे दो ऑप्शन दे रखा है, तो दक्षिण में नहीं है, जबकि ये उत्तर में होगा। एक मिनट, हाँ ये उत्तर में है। मान लीजिए ये भूमध्य रेखा है और ये आपका भारत है, तो ये भूमध्य रेखा के उत्तर में ही तो है इसका छोर, ठीक है ना। अगला है, निम्नलिखित में से किस रंग का कागज सौर ऊर्जा धूप का अवशोषण अधिक करेगा तो ये काले रंग का जो है ज़्यादा करता है। अगला क्वेश्चन है, जानवर जो सिर्फ पौधे खाते हैं कहलाते हैं शाकाहारी। अगला क्वेश्चन है, मलेरिया मच्छरों से फैलता है। तो मलेरिया मच्छरों से फैलता है, इसकी खोज किसने की थी? मलेरिया मच्छरों से फैलता है, इसकी खोज किया था आ, आ, ये खोज की थी रोनाल्ड रॉस ने, ठीक है ना। अगला है, सबसे अधिक आबादी वाला भारतीय राज्य कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा आबादी किस राज्य में है? तो, तो ये है उत्तर प्रदेश, ठीक है ना। पटना का हरमिन हर मंदिर साहब का जन्म स्थान है। तो पटना का हर हर मंदिर किसका जन्म स्थान है? ठीक है ना, हर मंदिर किसका जन्म स्थान है? तो ये 58 का हो जाएगा वन, गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थान है हर मंदिर। सौर ऊर्जा से छोटी बड़ी बैटरियां चार्ज की जाती हैं, ये बात सही है। सौर ऊर्जा से आप बैटरियां चार्ज कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, फसल जिसे अपेक्षाकृत अधिक जल की ज़रूरत होती है, तो जल की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है धान में, ठीक है ना, धान की खेती में। क्षतिग्रस्त क्लोरोसेट ट्यूब या सीएफएल को सुरक्षित रूप से निपटाने की आवश्यकता होती है, क्योंकि क्षतिग्रस्त फ्लोरेस फ्लोरोसेट ट्यूब फ्लोरोसेंट ट्यूब या सीएफएल जिसे कहते हैं आप सीएफएल को सुरक्षित रूप से निपटाने की आवश्यकता होती है। इसमें ऑक्सीजन वाष्प होती है या इसमें नाइट्रोजन वाष्प होती है, इसमें कार्बन डाइऑक्साइड वाष्प होती है या फिर इसमें पारा वाष्प होती है। तो इसमें क्या होता है? इसमें होता है आपका पारा वाष्प। नेक्स्ट है, पोषक तत्व जो हमारे शरीर की वृद्धि आदि रख रखाव में मदद करता है, तो ये होता है आपका क्या? कार्बोहाइड्रेट या फिर प्रोटीन या वसा या विटामिन। विटामिन नहीं होगा, ये हमारे शरीर के लिए नहीं जो है वृद्धि के लिए नहीं होता है। तो 62 का हो जाएगा प्रोटीन, ठीक है ना। प्रोटीन हमारे शरीर के रख रखाव के लिए, वृद्धि के लिए आवश्यक होता है। अगला है, घेंघा रोग आयोडीन की कमी के कारण होता है। हम आयोडीन प्राप्त करते हैं किससे? तो आयोडाइड्स नामक नमक से हम प्रयोग करते हैं, ठीक है ना। विटामिन सी दूध में नहीं पाया जाता है, ठीक है ना। पक्षियों के बारे में इनमें से क्या सही नहीं है? तो पक्षी अंडे देते हैं, सही बात है। और ये सीटेट का क्वेश्चन है, ठीक है ना, सीटेट का क्वेश्चन है। तो पक्षी अंडे देते हैं, पक्षियों की चोंच होती है, पक्षियों के पंख होते हैं, पक्षी तैरने के लिए पंखों का प्रयोग करते हैं। तो इसमें ये गलत बात है, ये उड़ने के लिए पंखों का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे फोर्थ नंबर आपका सही हो जाएगा, सिक्सटी फोर आंसर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी के चारों तरफ हवा के अदृश्य आवरण को कहते हैं। तो हवा के अदृश्य आवरण को क्या कहते हैं? वायुमंडल कहते हैं, वायुमंडल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किसी चीज़ को जलाने में किस गैस की ज़रूरत होती है? तो ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है अगर कोई चीज़ को जलाना होता है तो। अगला क्वेश्चन है आपका, धुआं ऊपर उठता है क्योंकि गर्म वायु ठंडी वायु की अपेक्षा अधिक सघन होती है, या गर्म वायु ठंडी आयु वायु की अपेक्षा अधिक हल्की होती है, या फिर गर्म वायु का घनत्व ठंडी वायु की अपेक्षा अधिक होती है, या फिर गर्म वायु ठंडी वायु की अपेक्षा अधिक भारी होती है। तो यहाँ पर बात करें अगर 67 का दो हो जाएगा, गर्म वायु ठंडी वायु की अपेक्षा अधिक हल्की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्यरात्रि का सूर्य किस क्षेत्र में दिखाई देता है? तो जापान के पूर्व में मध्यरात्रि का जो सूर्य होता है वो दिखाई देता है। तो 68 का हो जाएगा, सॉरी यहाँ पे आर्कटिक क्षेत्र दे रहा है, तो 68 का आर्कटिक क्षेत्र हो जाएगा, ठीक है ना, आर्कटिक क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत में धम धमेक स्तूप निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? धमेक स्तूप बोध गया, सारनाथ, सांची या फिर कौशाम्बी। तो धमेक स्तूप जो है ये सारनाथ में स्थित है। सारनाथ कहाँ पर है? यूपी यानी उत्तर प्रदेश में आपके, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? ये पाँच जून को मनाया जाता है। मौसम में सभी परिवर्तन होता है, तो मौसम में परिवर्तन होता है किसके कारण? तो ये होता है हवा, वायु या दबाव या आर्द्रता या सूर्य के कारण। तो सूर्य की बात नहीं है, मौसम में जो यहाँ पे अगर बात करें मौसम में सभी परिवर्तन होते हैं तो सूर्य के कारण ही होते हैं, ठीक है ना। बात अगर करें सूर्य के कारण होते हैं, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन प्राकृतिक आपदा नहीं है? तो प्राकृतिक आपदा बाढ़ है, भूकंप है, दवानल है, आग लगना, सड़क दुर्घटना प्राकृतिक आपदा नहीं है। भारत के प्रधानमंत्री प्रतिवर्ष किस स्थान पर 15 अगस्त को ध्वजारोहण करते हैं? तो जो प्रधानमंत्री है gateway of India, gateway of India या लाल किला पर चार मीनार में नहीं होगा। इंडिया गेट या गेटवे ऑफ इंडिया या लाल किला पर कहाँ पर 15 अगस्त को ध्वजारोहण करते हैं प्रधानमंत्री हर 15 अगस्त को? तो ये लाल किला पर करते हैं। अगला क्वेश्चन है, आसमान में उड़ते हुए पक्षी में किस प्रकार की ऊर्जा पाई जाती है? तो केवल गतिज ऊर्जा या स्थितिज ऊर्जा या फिर गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा दोनों पाई जाती हैं या केवल दबाव ऊर्जा पाई जाती है। तो इनमें आपका 64 का हो जाएगा, 74 का हो जाएगा गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा दोनों ही पाई जाती हैं आसमान में उड़ने वाले पक्षियों में, ठीक है ना। उष्मा की ऊर्जा, उष्मा की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो उष्मा की खोज जो की गई थी 75 का हो जाएगा 4, जेम्स प्रेस्कॉट जूल ने उष्मा की खोज की थी, जूल ने, प्रेस्कॉट जूल ने, ठीक है ना। अगला है, किस यौगिक का बंधन सबसे कमजोर होता है? तो किस यौगिक का बंधन सबसे कमजोर होता है? ये नियान का होता है, नियान ठोस होता है, ठीक है ना। तो इसका जो बंधन होता है सबसे कमजोर होता है। निम्नलिखित में से कौन एक बहुलक नहीं है? तो बहुलक नहीं है इनमें से ये हो जाएगा ग्लूकोज, ग्लूकोज इनमें से बहुलक नहीं है। निम्नलिखित कथन पश्मीना ऊन से संबंधित है। कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन करें। ये बहुत गर्म होती हैं, ये भेड़ के बालों से बनाई जाती हैं, ये हाथ से बुनी जाती हैं, इन भेड़ों के बाल सर्दियों में झड़ते हैं। तो पश्मीना ऊन से संबंधित इसमें से क्या सही है? ये आ, क्या करते हैं, यहाँ पर ऑप्शन देखें तो ए और सी आपका सही हो जाएगा। यहाँ पर देखें तो ये गर्म होती हैं और हाथ से बुनी जाती हैं, भेड़ की बात नहीं है और भेड़ों के बाल सर्दियों में झड़ते हैं, ये बात गलत है, ठीक है ना। निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन नहीं है? पादप हार्मोन पूछा है, ऑक्सीन, फ्लोरिगेन, साइटोकाइनिन या ऑक्सीटोसिन। तो पादप हार्मोन नहीं है, ये है ऑक्सीटोसिन।
नेक्स्ट, वर्तिकाग्र, वर्तिका, अंडाशय, इनमें विषम चयन करना है। तो विषम चयन करना है वर्तिकाग्र, वर्तिका, अंडाशय, परागकोश, रेशा, पराग, बीजपत्र, जड़, फल, प्लम्यूल, पराग, परागनली, पेलिकल। इसमें से आपका क्या आंसर हो जाएगा? ये हो जाएगा पराग, परागनली, पेलिकल। ये आपका क्या है? विषम है। बाकी सब आपका आ, सम है। अगला क्वेश्चन है, होशियार, मैं सुल्तान हूँ, मुझे गाना बजाना और कुचिपुड़ी नृत्य बहुत पसंद है। निम्नलिखित शासकों में से सही नाम जो है किसका है? तो ये आ, किसकी बात कर रहा है? कुचिपुड़ी नृत्य इनको बहुत पसंद था, गाना बजाना पसंद था। अफजल खान, अबुल हसन या अकबर द्वितीय, सिकंदर लोदी। तो ये हो जाएगा आपका अबुल हसन। अबुल हसन जो है गाना बजाना और कुचिपुड़ी नृत्य बहुत पसंद करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अठारह सौ अठहत्तर में किस वायसराय ने वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट पारित किया? तो 1878 में किस वायसराय ने वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट पारित किया? ये किया था लिटन ने किया था। और बंद किसने किया था? तो रिपन ने बंद किया था। रामकृष्ण मिशन की स्थापना ये किया था स्वामी विवेकानंद ने, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, किस घटना के बाद रविंद्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि वापस कर दी थी? तो ये जलियांवाला नरसंहार के बाद नाइटहुड की उपाधि वापस कर दी थी। सेफ्टी लैंप, सेफ्टी लैंप हमारा क्या है? सेफ्टी लैंप, तो सेफ्टी लैंप है आपका Humphry Davy, Richard Arkwright, James Hargreaves या एडमंड कार्टराइट। तो सेफ्टी लैंप जो है 85 का हमारा हो जाएगा answer one, Humphry Davy. Humphry Davy ने इसका आविष्कार किया। सेफ्टी लैंप का आविष्कार किसने किया? हम्फ्री, हम्फ्री डेवी ने। सोम प्रकाश समाचार पत्र का प्रकाशन किसने प्रारंभ किया? सोम प्रकाश समाचार पत्र का प्रकाशन किसने प्रारंभ किया? तो सोम प्रकाश किया था ईश्वर चंद्र जो है विद्यासागर ने, बाल गंगाधर तिलक ने, या फिर राम मोहन राय ने, या एम जी रानाडे ने। 86 का हो जाएगा ए, आपका फर्स्ट हो जाएगा ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने सोम प्रकाश समाचार पत्र का प्रकाशन किया। निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा पक्षी है जिसमें केवल नर पक्षी ही घोंसले का निर्माण करते हैं? तो ये होता है बीवर पक्षी, जिसे <coughs> सॉरी दर्जन चिड़िया कहते हैं, ठीक है ना।
तो ये क्या करता है, इसमें नर जो पक्षी होता है वही घोंसला बनाता है। जो आ, मादा पक्षी होती है वो सभी घोंसलों में देख के अपने पसंदीदा घोंसलों में ही अंडे देती है, ठीक है ना। तो 87 का हो जाएगा बीवर या फिर दर्जिंग चिड़िया। भरतपुर पक्षी विहार कहाँ अवस्थित है? ये अवस्थित है राजस्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में उच्चतम साक्षरता दर जो है केरल में है। अगला क्वेश्चन है, जम्मू युग में सही बताना है, जम्मू कश्मीर जोजिला दर्रा या फिर हिमाचल प्रदेश थांगला दर्रा, उत्तराखंड नाथुला दर्रा, सिक्किम सिपकिला दर्रा। तो सिपकिला दर्रा ये नहीं होगा, नाथुला दर्रा भी नहीं होगा, नाथुला दर्रा सिक्किम में है। हिमाचल प्रदेश में थांगला दर्रा ये गलत बात है। तो आंसर क्या हो जाएगा 90 का, 90 का आंसर हो जाएगा वन, जम्मू कश्मीर जोजिला दर्रा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, पटना हवाई अड्डे का कौन सा नाम सही है? तो यहाँ पे थोड़ा सा ब्लर आपको देखने को मिलेगा, एडजस्ट कर लीजिएगा। तो पटना हवाई अड्डे का कौन सा नाम सही है? जयप्रकाश नारायण अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा या पटना हवाई अड्डा या राजेंद्र प्रसाद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा या बिहार हवाई अड्डा। तो पटना हवाई अड्डे का नाम क्या है? 91 का हो जाएगा जयप्रकाश नारायण अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। अगला क्वेश्चन है, बिहार में औद्योगिक पिछड़ेपन के प्रमुख कारण क्या हैं? कच्चे माल की कमी, पूंजी धन की कमी, बिजली की कमी, उपयुक्त सभी हो जाएगा यहाँ पर। बात करें अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से शहर भारत के पश्चिमी तट पर स्थित हैं? तो भारत के पश्चिमी तट पर स्थित है कालीकट, गोवा और आपका मुंबई। तो यहाँ पे तीसरा हो जाएगा 93 का। अगला क्वेश्चन है, कर्णम मल्लेश्वरी, कर्णम मल्लेश्वरी एक वेट लिफ्टर है, ये किस भारतीय राज्य की रहने वाली हैं? तो कर्णम मल्लेश्वरी जो रहने वाली हैं ये रहने वाली हैं आंध्र प्रदेश की, ठीक है ना, आंध्र प्रदेश से रहने वाली हैं। निम्नलिखित में से कौन सा पद भारतीय संविधान की प्रस्तावना में शामिल नहीं है? तो भारत राजशाही नहीं शामिल है, गणतंत्र, न्याय, समानता शामिल है, राजशाही शामिल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन लोकतंत्र के प्रसार के लिए जरूरी नहीं है? तो लोकतंत्र के प्रसार के लिए लोगों द्वारा संघर्ष, विदेशी सरकार द्वारा आक्रमण, उपनिवेशवाद का अंत या फिर लोगों की स्वतंत्रता की इच्छा। यहाँ पे अगर बात करें 96 की तो ये हो जाएगा विदेशी सरकार द्वारा आक्रमण, यह लोकतंत्र के प्रसार के लिए आवश्यक नहीं है, ठीक है ना।
विदेशी सरकार द्वारा आक्रमण, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रपति के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? वह राज्यों में मुख्यमंत्री की नियुक्ति करता है, सही बात है। अपनी शक्ति का वास्तविक रूप से उपयोग करता है, वास्तविक रूप से अपनी शक्ति का उपयोग नहीं करता है, बल्कि जो है वह सीधे एक ऐसे हम होल्ड करते हैं थोड़ी देर के लिए, देखते हैं अगला कोई ऑप्शन क्या है। वह सीधे लोगों द्वारा चुना जाता है, ये बात गलत है। तो यहाँ पे अगर बात करें तो ये बात गलत है, सही पूछा है, ठीक है ना। वह देश का औपचारिक मुखिया होता है, यहाँ पे बात करें तो ये पहला हो जाएगा मुख्यमंत्री की चुनाव, नहीं बात करें यहाँ पे मुख्यमंत्री की है तो मुख्यमंत्री की नहीं राज्यपाल की चुनाव करता है और राज्यपाल मुख्यमंत्री का चुनाव करता है, ठीक है ना। और ये वास्तविक शक्ति का उपयोग करते हैं या वह देश का औपचारिक मुखिया होता है। तो यहाँ पे आपका तीसरा कट गया और पहला कट गया, दूसरा और चौथा देखना है तो 97 का हो जाएगा फोर। वह देश का औपचारिक मुखिया होता है, वास्तविक शक्ति तो केंद्र शासित जो है आपका प्रधानमंत्री में निहित होता है। निम्नलिखित में से कौन सी संस्था भारत के संविधान में संशोधन कर सकती है? तो संसद भारत के संविधान में संशोधन करने का अधिकार रखती है। सिविल सेवक क्या करते हैं? वे नीतिगत निर्णय लेते हैं, वे मंत्री के निर्णय को लागू करते हैं, या फिर बात क्या है सिविल सेवक की, ठीक है ना, तो या फिर वे विवादों को सुलझाते हैं, या इनमें से कोई नहीं। तो नीत जो सिविल सेवक आ, क्या करते हैं, ये करते हैं क्या, मंत्री के निर्णय को लागू करते हैं, ठीक है ना। तो इस बात को ध्यान में रखिएगा, सिविल सेवक मंत्री के निर्णय को लागू करते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन जनमत के निर्माण में मदद नहीं करता है? तो जनमत के निर्माण में मदद नहीं करता है अखबार, रेडियो, खेल का मैदान या शैक्षिक का मैदान। तो ये आपका अगर बात करें तो मेरे हिसाब से हंड्रेड का आपका हो जाना है, हंड्रेड का खेल मैदान, यही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में कागजी मुद्रा के अतिरिक्त किस रूप में मुद्रा का अधिकाधिक प्रयोग किया जा रहा है? कमोडिटी मनी, धात्विक धन या प्लास्टिक मनी या उपरोक्त में से सभी हो जाएगा। तो यहाँ पे बात करें प्लास्टिक मनी सबसे ज़्यादा प्रयोग में लाया जा रहा है कागज मुद्रा के अलावा। अगला क्वेश्चन है, नीति आयोग के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? नीति आयोग की स्थापना 1 जनवरी 2015 को हुई थी। भारत के प्रधानमंत्री नीति आयोग के पदेन अध्यक्ष होते हैं। नीति आयोग ने 2014 में भारत के योजना आयोग की जगह ली थी। तो ये बात गलत है, यहाँ पे हो जाएगा पहला और दूसरा सही हो जाएगा, ठीक है ना, पहला और दूसरा सही हो जाएगा। बात करें अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन है मिश्रित अर्थव्यवस्था का अर्थ, मिश्रित अर्थव्यवस्था का अर्थ ऐसी अर्थव्यवस्था से है जहां पूंजी अस्तित्व में हो, निजीकरण, उदारीकरण और वैश्वीकरण होता है, या फिर सार्वजनिक और निजीकरण दोनों क्षेत्रों का अस्तित्व होता है, या फिर पशुपालन के साथ साथ फसल उगाने की पद्धति भी होती है। तो जो मिश्रित अर्थव्यवस्था होता है ये 103 का हो जाएगा, सार्वजनिक और निजी दोनों क्षेत्रों का अस्तित्व होता है। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सी आ, कौन किस किसी अर्थव्यवस्था में वाणिज्यिक बैंक का कार्य कार्य नहीं है? तो जमा स्वीकार करना, ऋण प्रदान करना, लाकर लॉकर सुविधाएं उपलब्ध करना या बैंकर्स बैंक के रूप में कार्य करना किसी अर्थव्यवस्था में वाणिज्यिक बैंक का कार्य नहीं है। तो ये हम बात करें अगर तो बैंकर्स बैंक के रूप में कार्य करना ये कार्य नहीं है वाणिज्यिक बैंक का। अगला क्वेश्चन है, कथन दिया है, पहला कथन दिया है पश्चिम बंगाल के लोग ज़्यादातर चावल और केरल के लोग ज़्यादातर रोटी खाना पसंद करते हैं का। और दूसरा कथन दिया है जो चीज़ें जहाँ आसानी से पैदा होती हैं वहाँ पर वे ज़्यादा खा जाती है, बात सही कही गई है। तो पहला कथ, दूसरी बात तो सही है। पहले कथन में अगर बात करें चावल पश्चिम बंगाल में ज़्यादा खाया जाता है, केरल में रोटी सबसे ज़्यादा खाया जाता है, ये बात कितना सही है? अगर हम बात करें यहाँ पर तो ये एक सौ पाँच का हो जाएगा फोर्थ। फोर्थ क्यों? एक मिनट, मैं क्या कुछ गलत बोल रही हूँ, एक मिनट देख लेती हूँ मैं। कथन ए और दोनों सही है, ठीक है। अच्छा, ऑप्शन यहाँ पे फोर्थ दिया हुआ है, ठीक है ना। कथन ए गलत है लेकिन दो सही है, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि चावल की बात की है, केरल में चावल के चावल रोटी क्या चावल खाई जाती हैं, ठीक है ना। बात करें अगले क्वेश्चन की, अगला क्वेश्चन है अमीर खुसरो किसके शिष्य थे? तो अमीर खुसरो शिष्य थे ये किसके? मिर्जा घियाबेग, निज़ामुद्दीन औलिया, असदुल्ला बेग या शेख सलीम चिश्ती की। तो ये थे निज़ामुद्दीन औलिया के। अमीर खुसरो निज़ामुद्दीन औलिया के शिष्य थे। द्रोणाचार्य पुरस्कार किसके क्षेत्र में उत्कृष्टता के लिए दिया जाता है? तो ये द्रोणाचार्य पुरस्कार जो दिया जाता है ये खेल प्रशिक्षण के रूप में दिया जाता है, गुरु को दिया जाता है, ठीक है ना। जो कोच होता है, गुरु या फिर शिक्षक ही क्यों ना हो, द्रोणाचार्य पुरस्कार उसे ही दिया जाता है। निम्नलिखित में बात करें अगर निम्न क्वेश्चन है 108, किस क्षेत्र में ओनगी रहते हैं? ओनगी किस क्षेत्र में रहते हैं? लिटिल अंडमान, उत्तरी अंडमान या दक्षिण अंडमान, उत्तर और मध्य अंडमान। ओनगी कौन है? जनजाति होती हैं। तो ओनगी किस क्षेत्र में रहते हैं? ये रहते हैं आपके लिटिल अंडमान यानी लघु अंडमान में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सिंचाई के माध्यमों के बारे में सही है? तो छिड़काव तंत्र विधि का उपयोग मुख्यतः समतल भूमि के लिए किया जाता है। ड्रिप तंत्र विधि में जल बूंद बूंद करके सीधे पौधों की पत्तियों पर गिरता है, ऐसा कुछ नहीं है। ड्रिप तंत्र फलदार पौधों, बगीचों एवं वृक्षों को पानी देने का सर्वोत्तम तरीका है। जल की कमी वाले क्षेत्रों के लिए ड्रिप तंत्र बिल्कुल फायदेमंद नहीं है। ये बात गलत है, ये बात गलत है। तो यहाँ पे आंसर हो जाने वाला है पहला मेरे हिसाब से, ठीक है ना। लेकिन मेरे हिसाब से यहाँ नहीं होगा। यहाँ अगर बात करें तो पत्तियों की, यहाँ पे बात कर रहे हैं पत्तियों की बात हुई है। तो ड्रिप तंत्र विधि से जल बूंद बूंद करके पौधों की जड़ों के अलावा यहाँ पे पत्तों पर भी गिरता है। अगला क्वेश्चन है, त्रिमूर्ति की मूर्तियाँ मूर्तियों के लिए प्रसिद्ध मुंबई से पचा पंद्रह मीटर दूर एक द्वीप के स्थान की पहचान करें। त्रिमूर्तियाँ एलोरा गुफाएं, एलिफेंटा गुफाएं, बादामी गुफाएं या अजंता की गुफाएं त्रिमूर्तियों के लिए प्रसिद्ध है। तो ये प्रसिद्ध है आपका एलिफेंटा की गुफाएं, जो मुंबई से जो है पंद्रह मील दूर एक द्वीप है, एलिफेंटा की गुफाएं। राष्ट्रीय उद्यानों की सर्वाधिक संख्या वाला राज्य कौन है? जहाँ पर राष्ट्रीय उद्यान सबसे ज़्यादा हैं, ये है पश्चिम मध्य प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, रविंद्रनाथ टैगोर को किस काम के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो ये नोबेल पुरस्कार उनको मिला था गीतांजलि के लिए। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित मिलान करें, उच्चावच मानचित्र, राजनीतिक मानचित्र, थीमेटिक मानचित्र। बात करें यहाँ पर तो अगर बात करें तो ये दिया है थीमेटिक मानचित्र ऑप्शन दिया है यहाँ पर और ये मिलाने की बात कर रहा है, ठीक है ना। तो अगर मिलाने की बात है, ऊपर ऑप्शन दिया है फिर नीचे दिया है, मैं सीधा यहाँ पे बता दे रही हूँ। एक मिनट, छोटा करके देखें जरा, छोटा तो बहुत छोटा हो जाएगा, फिर ये बहुत ज़्यादा छोटा हो जाएगा, ठीक है ना। अगर बात करें तो ये आंसर यहाँ पे पृथ्वी की प्राकृतिक, पृथ्वी की यहाँ पे देखते समझते हैं, पृथ्वी की प्राकृतिक आकृतियों को दर्शाने वाले मानचित्र कौन से होते हैं? तो ये राजनीतिक होते हैं, ठीक है ना। राज्यों, नगरों, विश्व के विभिन्न देशों को दर्शाने वाले मानचित्र होते हैं। तो एक मिनट, क्या क्या दिया है यहाँ पे? दिया है उच्चावच राजनीतिक थीमेटिक, ठीक है ना, उच्चावच राजनीतिक थीमेटिक, ठीक है। तो अगर बात करें यहाँ पर 113 का, ठीक है ना, 113 का अगर बात करें तो जो उच्चावच है, उच्चावच के लिए पृथ्वी की प्राकृतिक आकृतियों को दर्शाने के लिए हम उच्चावच मानचित्र का यूज करते हैं, ठीक है ना। उच्चावच मानचित्र का यूज पृथ्वी की प्राकृतिक आकृतियों को दर्शाने के लिए यूज होता है। राज्यों, नगरों, विश्व के विभिन्न क्षेत्र देशों को दर्शाने के लिए राजनीतिक मानचित्र का प्रयोग करते हैं, ठीक है ना। सड़क मानचित्र, वर्षा मानचित्र, वन तथा उद्योग आदि के वितरण दर्शाने के लिए थीमेटिक का यूज करते हैं, थीमेटिक मानचित्र का, थीमेटिक, ठीक है ना, मानचित्र का प्रयोग करते हैं। तो ऑप्शन दो हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, खेती का वह प्रकार जिसमें किसान अपने परिवार के लिए फसलें उगाते हैं को वर्गीकृत करते हैं, तो ये होता है निर्वाह कृषि कहते हैं। जो सिर्फ अपनी फैमिली के लिए करता है वो निर्वाह कृषि होता है। भारत के किस राज्य में अधिकतम कुल वन क्षेत्र है? तो सबसे ज़्यादा वन क्षेत्र कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन लॉन टेनिस खिलाड़ी नहीं है? तो लॉन टेनिस खिलाड़ी कौन नहीं है इसमें से? राफेल नडाल, रोजर फेडरर या टाइगर वुड्स, सेरेना विलियम। तो यहाँ पे अगर बात करें टाइगर वुड्स ये टेनिस खिलाड़ी, लॉन टेनिस खिलाड़ी नहीं है, बल्कि राफेल नडाल हैं, रोजर फेडरर हैं और सेरेना विलियम्स हैं, टाइगर वुड्स नहीं है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन मानचित्र का घटक नहीं है? दूरी, त्वरण, दिशा, प्रतीक। तो मानचित्र का घटक कौन नहीं है इसमें से? ये हो जाएगा आपका त्वरण। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कप या ट्रॉफी फुटबॉल से संबंधित है? तो डेविस कप या संतोष ट्रॉफी। तो जो संतोष ट्रॉफी है 118, ये आपका फुटबॉल ट्रॉफी से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का प्रथम आवासीय विश्व का प्रथम आवासीय विश्वविद्यालय निम्नलिखित में से कौन सा है? तो आवासीय विश्वविद्यालय की बात किया है, विक्रमशिला विश्वविद्यालय, रांची विश्वविद्यालय। ये पूछा है विश्व का प्रथम आवासीय विश्वविद्यालय कौन सा है इसमें से, नालंदा विश्वविद्यालय या फिर बिहार विश्वविद्यालय। तो ये हो जाएगा आपका नालंदा विश्वविद्यालय विश्व का पहला आवासीय विश्वविद्यालय है। लास्ट है आपका, भारत के राष्ट्रीय झंडा में कौन सा रंग प्रयोग में लाया जाता है? नारंगी, हरा, सफ़ेद। तो इनमें से सभी हो जाएगा। तो ये थे हमारे आज के आपके जीएस के क्वेश्चन, जो कि आप 120 प्लस नंबर वाले पीआरटी के लिए भी ज़रूरी है और ये सिक्स टू ट्वेल्थ के स्टूडेंट के लिए जो 40 नंबर का आने वाला है जीएस, उनके लिए इम्पोर्टेंट है। तो कैसी लगी क्लास कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। पेपर तक बने रहिएगा हमारे साथ और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करके उन्हें भी इस चैनल से जोड़ लीजिएगा। और बात करें अगर जिन्होंने पिछली क्लास नहीं देखी तो जाके क्लास देख ले। कल जो है छः तारीख तक, छः तारीख तक आपका सात प्रैक्टिस सेट तीनों करंट अफेयर और हिंदी और जीएस की मैं कंप्लीट करके दे दूंगी, ठीक है ना। तो आप देख लीजिएगा। चलिए आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।